Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो फ्रेंड्स, लास्ट वीक हमने कुछ bulb परचेज किए थे। आज हम उनमें से कुछ bulb को ग्रो करने जा रहे हैं। तो जिस bulb को आज मैं ग्रो करने जा रहा हूँ वो है मेरा amaryllis lily का bulb. और आप देख सकते हैं कि ये मैंने इसको पानी में रखा हुआ था, तो देखिए इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा जो रूटिंग है वो भी होनी शुरू हो गई है। ये आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो रूटिंग है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। तो आज हम इसको जो है वो ग्रो करना आपको बताएंगे कि amaryllis lily के bulb को आप कैसे ग्रो कर सकते हैं, किस तरीके से आपको उसको सोइल जो है उसको प्रिपेयर करना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे channel MyCute Homegarden को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं सोइल की बात कर लेता हूं कि आपको मिट्टी किस तरीके से तैयार करनी है। तो एक बात का आप हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप कोई bulb करें तो ग्रो करें तो उसमें जो सैंड की क्वांटिटी है, मतलब जो रेत है, बालू है, उसकी जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि जो bulb wale plant होते हैं उनको वेल ड्रेन सोइल की ज़रूरत होती है, क्योंकि पानी जो होता है, वाटर उनके bulb के अंदर स्टोर होता है, तो पानी की रिक्वायरमेंट उनकी कम होती है। तो मैंने जिस तरीके से मिट्टी को प्रिपेयर किया है उसमें मैंने एक हिस्सा गार्डन सोइल, जिसे हम नॉर्मली चिकनी मिट्टी कह सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा चिकनी मिट्टी नहीं होती है, दो हिस्से मैंने सैंड के लिए हैं और एक हिस्सा जो है मैंने नॉर्मल गोबर की खाद का लिया है। तो ये सारा आप सब कुछ जो है वो ले सकते हैं और ये बिल्कुल सही समय है amaryllis lily के bulb को ग्रो करने का। तो आप देख सकते हैं कि ये मिट्टी मैंने पूरी तरह से तैयार कर ली और इस चीज़ों का आप ध्यान रखें। और ख़ास अगर आप चाहें तो इसके अंदर फंजीसाइड पाउडर या जो वुड हैश है वो भी मिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम अपने lily के bulb को ले लेते हैं। और देखिए, एक चीज़ हमेशा आप ध्यान रखें कि जब भी आप bulb को ग्रो करें तो ये जो इतना हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये आपको सोइल के अंदर डालना और जो ये वाला बाहर वाला है ये बाहर ही रहेगा इसका। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो हम थोड़ा सा मिट्टी को डिग कर लेते हैं और फ्रेंड्स वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और थोड़ा सा डिग करना पड़ेगा मुझे।
तो ये जो है, देखिए लीफिंग लीफ तो कुछ पहले ही इसके ऊपर जो है वो आपको नज़र आ रही होंगी। तो फ्रेंड्स ये हमारा जो bulb है वो ग्रो कर दिया है हमने और बहुत ही इजीली जो है ये ग्रो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट के साथ।
आ, तो फ्रेंड्स फिर से स्वागत है आपका वीडियो में। तो ये जो अपडेट है लगभग लगभग डेढ़ से दो महीने के बाद लगभग डेढ़ से दो महीने के बाद जो आपका amaryllis lily का जो bulb है कुछ इस तरीके से जो है वो ग्रो करना शुरू कर देता है। और देखिए जो bulb है वो काफ़ी हेल्थी ग्रो हुआ है और आप देख सकते हैं ये देखिए काफ़ी अच्छी इसमें लीफ आ रही हैं और धीरे धीरे ये जो है और ज़्यादा जो ग्रोथ है वो भी करना शुरू कर देगा। तो फ्रेंड्स इसमें फ्लावर आने में थोड़ा सा समय लगता है, फाइव टू सिक्स मंथ का टाइम लग सकता है, क्योंकि बल्ब से जब आप ग्रो करते हैं तो इतना टाइम लगभग लग जाता है। तो फ्रेंड्स अपनी नेक्स्ट वीडियो में जब भी इस पर फ्लावरिंग होगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करूंगा वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आएगा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस।